हैलो फ्रेंट्स, मलीना ये 2000 की मुवी आज में आपको एक्स्प्लेन करने वाला हूँ एक छोड़ा लड़का एक औरत की पैप में पढ़ जाता है इसके बाद क्या होता है, ये आज की मुवी की स्टोरी लाइन है इस मुवी की स्टोरी लाइन तो सिंपल लगती है और बहुत सारी जीसे ये रिवील करती है सोसाइटी किस तरीके से लोग को देखती है और स्पेशली औरतों को देखने का सोसाइटी का नजरिया इसकी एक कम्प्लीट इंसाइटी मुवी देखर जाती है मुवी स्टार्ट होती है और मुवी की सेटिंग हमें दिखाई जाती है मुवी जो है कि इटली के एक शेहर में चल रही है हमारा मेन क्यारेक्टर एक छोटा लड़का रिनेटो हमें दिखता है इनके कंट्री में वार का इलान हो चुका है पर आज उसे बाइसिकल मिली है तो यह बहुत खुश है बाइसिकल लेकर यह बड़े बच्चों के पास चला जाता है इन बड़े लड़कों का एक exclusive गैंग है जिसने रिनेटो को भी शामिल होना है इसे वज़े से इसने cycle बाइ की है क्योंकि इन सब के पास cycle है रिने तो जब cycle लेकर आता है तो इसके वो friends बन जाते है यह बात ही कर रहे होते है तभी वहाँ से मलीना आती है यह सब लड़के बैट जाते है और मलीना को देखने लग जाते है रेने तो मलीना को पहली बार देखता है तब ही उसे प्यार हो जाता है मलीना एक बहुत ब्यूटिफुल उरत होती है और सब लोग इसके पीछे होती है जब मलीना इनसे पास हो जाती है तो अलग कॉर्नर पर आ जाते है और फिर से उसे देखते है इसा करते करते शहर तक वो पहुचते है मलीना इन सब के हैं एक टीचर की लड़की होती है ये टीचर डेफ होता है तो मलीना को लेकर इनसे वो बहुत मजाग करते है ये सब लड़के समुन्दर के पास बेट कर अपने आपको मेजर गर रहे होते है इसमें से एक लड़का ब्रैक करता हो कहता है ये लड़का कहता है कि मलीना ने मुझे एक बार सिगरेट लाने के लिए बोला था जब वह वहा गया तो उसने अपना रोब नीचे गिरा दिया मैंने उसे पुरा नेकट देखा है इसी तरीकी की स्टोरी सब लोग मलीना के बारे में बनाता है तो फिर इमेजिन करता है कि वो भी मलीना के घर के सामने है और मलीना ने उसे सिगरेट लाने के लिए बुलवाया है उसके फ्रेंड ने जो स्टोरी कही थी यही स्टोरी अपने माइंड में रीक्रियेट करता है अब रेने तो को लगता है कि वो बड़ा हो चुका है हाप पैंट्स पहनना उसे ज़रा गलत लगता है तो अपनी फैदर की पैंट लेता है और उसे अल्टर करवा कर लाता है जब उसके फादर को पता चलता है तो बहुत ही जीट जाते है यसे कुट्टे जैसा मारते है यह अपने फादर को कहता है कि मुझे शरम आती है उसके फादर और वो फिर डील बनाते है उस वक्त इटिली में मुसुलीनी का राश्ता इसके फादर कहते है कि जिस दिन मुसुलीनी मर जाएगा उस दिन में तुम पैंट दिलवाँगा रनी तो भी इसके लिए मान जाता है रनी तो रात में जाकर मलीना के घर में एक होल बना कर देखता है कि उसके घर में जल क्या रहा है मलीना अपने घर में अकेली होती है उसका हस्बन वार में चला गया होता है रनी तो जब बारबर शॉप में जाता है मलीना के बारे में सब कुछ लोग बात कर रहे होते हैं कहते हैं कि मलीना का कोई न कोई तो होगा जो उससे हल्प करता होगा उसका husband बाहर चला गया है तो उसका किसी के साथ affair है सिर्फ rumors फैलाने का काम सब लोग करते है मलीना बहुत अकेली होती है अपने husband का later पढ़ती है उसे बहुत बुरा लगता है रने तो अब उस पर हमेशा spy करने लग जाता है और सब कुछ देखता है वो फिर से रात में whole से मलीना के घर में देखता है मलीना music सुनकर dance कर रही होती है ज़ी रहा कर सिर्फ धुन से shopper को बता रहा होता है कि उसे गाना चाहिए shopper फिचरफ परिशान हो जाता है वो उसे बोल की लिए कहता है रात में यही सीडी लगा कर वो सुनता है इसके पास एक छोटी सी भूख होती है जिसमें nude paintings होती है इसमें भी वो मलीना को ही देखता है मलीना को देखकर imagine करता है कि वो उसके पास आ चुकी है वो उसके room में ही है और अपने आपको please करने लग जाता है समुन्दर के पास आकर मलीना को एक later लिखता है उसमें लिख रहा होता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे life में मेरे सिवा कोई भी नहीं है जो भी लोग कहते हैं यह सब कुछ गलत है इसका कुछ भी courage नहीं होता और later fake देता है मलीना का अब वो पीच्छा करते करते शेहर में भी आ जाता है शेहर में हम देखते हैं तो सब लोग मलीना को देख रहे होते हैं जवान भुड़े सब लोग रने तो फिर मलीना का पीच्छा करते करते एक घर तक आ जाता है इस घर में उपर के खिड़की से मलीना के लिए कोई चावी फेकता है और मलीना अंदर चली जाती है जैसे लोग कहते ही है वैसे रनेतों को लगता है कि इसका इस आदमी के साथ अफैस जल रहा है अब रनेतों को लगता है कि उसके साथ दोका हुआ है वो ठेटर में बैटा हुआ देखता है और ठेटर में जो फिल्म जलती है इसमें भी उसे अपना ही सीन देखता है इसमें मलीना को conference कर रहा है कि क्यूँ उसने उसे दगा दिया ये heart broken हो जाता है इसे और भी curiosity है कि मलीना किस के साथ है तो फिर से उसका पीछा करता है ये घर second floor उपर होता है तो चड़ कर 2 फोर आ जाता है जब ऐसधी आपको प्लीज करता रहता है उसके बेड के आवास आती है उसके फाधर उसे बहुत ड़ड़ते हैं बर्विरमानने वाने वाला नहीं होता है नींस देखते हैं that 두क .. अपने के साथ होते हैं उसके फ्रेंड्स बात कर रहे होते हैं कि मलीना का हस्बन वार में शहीद हो गया मलीना उसके फादर की घर पर होती है यहाँ भी रने तो आ जाता है उसे बाहर से ही देखता है पर वो इमेजिन करता है कि वो अंदर चला गया है जाकर कह रहा है कि हमेशा मैं तुमारा खैल रहूँ सिर्फ मुझे थोड़े से साल दो पड़ा होने इसके बाद उससे किस कर रहा है यह सब इमेजिन करकर वहाँ से चला जाता है अब रने तो जहाँ भी जाता है तो सब लोग मलीना के बारे हमीं बात कर रहे होते है मलीना का किसके साथ affair है इसके वो thiras बनाते है रने तो कोई अच्छा नहीं लगता ये लोग जब रने तो कोई दूद लाने के लिए कहते है तो इसमें वो थूग देता है मलीना के खिलाब कोई जाए यह उसे अच्छा नहीं लगता रने तो फिर judge आता है judge में यह डारेक्ली god से बात नहीं कर सकता क्योंकि यह उसे अपनी edge का नहीं लगता वो एक apostle से अपनी सब बात कहता है वो कहता है कि हम एक deal करते है मलीना को तुम सही से रखना और मैं हमेशा तुम्हारी कैंडल चलाता रहूंगा रने तो एक दिन जब मलीना पर नज़र रख रहा होता है तो वो अपने कपड़े निकाल रही होती है तो उसका ब्लाउज वो बाहर ही रख देती है रने तो जाकर ये ब्लाउज लेकर आता है ये फेस से रात में मलीना को इमेजिंग करता है और ये ब्लाउज अपने फेस पर रख कर रात में सो जाता है अगले दिन इसके फादर ही देखते है घर में बहुत ही तमाशा खड़ा हो जाता है इसकी मदर रोने लग जाती है इसके फादर इसे मारने लग जाते है ये बलाउस इसकी मदर जला देती है सब लोग अब डिस्टब हो जाते है इसके फादर इसका रूम बन कर देते है रने तो बाहर नहीं जा सकता तो खाना भी ना छोड़ देता है एक बीमार पढ़ जाता है तो डॉक्टर को बुलवाया जाता है डॉक्टर कहते इसे बाहर जाना चाहिए फिर से इसका रूटिन स्टार्ट हो जाता है एक दिन मलीना के फादर को एक लिटर मिलता है उसमें लिखा होता है कि मलीना सब गाओ के साथ सो रही है मलीना के फादर को बहुत ही बुरा लगता है और वहाँ से वो चले जाते है रनेतो का फ्रेंड मलीना के बारे में बुरी बात ही कर रहा होता है तो रनेतो और उसका फाइट हो जाता है अब रनेतो विर से मलीना के घर में जाग कर देख रहा होता है रात में हो देखता है तो वहाँ एक आर्मी ओफिसर आ चुका है यहां रनेतों को पता चलता है कि इन दोनों में रिलेशन्शिप है जब ओफिसर मलीना की घर से बाहर निकलता है तो उसे एक डॉक्टर देखता है यह डॉक्टर उसके पास जाकर कहता है कि मलीना मेरी फियांसे है तुम कैसे उसके घर से बाहर निकल सकते हो इन दोन में फाइट हो जाती है तब ही डॉक्टर की वाइब भी वहा आ जाती है डॉक्टर की वाइब इसका पीछाई कर रहे थी क्योंकि इसे पता था कि इसका कही न कही चक्कर चल रहा है यहाँ और भी लोग आ जाते है और यह बड़ा एशू बन जाता है सबको लगता है कि मलीना ने डॉक्टर के साथ यानि एक मैरिट आदमी के साथ सम्बन बनाया है इसे वज़े से इसे जेल भी हो सकती है मलीना अब एक लीगल ट्रबल में है तो एक एड़ोकेट के पास आती है जब इसका कोट चलता है तो डॉक्टर कहता है कि मेरी फियान से है मलीना से सवाल पुछा जाते है मलीना कहती है यह डॉक्टर सिर्फ मेरे घर पर एक बारी आया था और वो भी मेडिसिन डेनी के लिए हम दोनों में कुछ भी संबन नहीं है यह डॉक्टर वो कितना स्टर्ड है यही दिखाने के लिए मलीना का और उसका रिलेशन्शीप है यह बता रहा था एक्च्वल में ऐसा कुछ भी नहीं था मलीना से जब आर्मी ओफिसर के बारे में पूछा जाता है तो कहती ही कि यह मेरा पर्सनल मेंटन है इसे जानने का हग किसी को भी नहीं है स्कैंडल की वज़े से उस आर्मी ओफिसर के बदली हो जाती है अब रात में हम देखते हैं कि मलीना के घर पर लॉयर आया हुआ है यह उसे टच करने ही कोशश करता है तो मलीना उसे पैसे देती है वो कहती है कि इससे जादा में तुम्हें कुछ भी नहीं दे सकती लॉयर केता है कि मेरी फिस तो इससे बहुत ही जाता है वो मलीना को जगड लेता है और उसके साथ इंटिमेट हो जाता है यह सब रने तो देख रहाता है मलीना भी कुछ कर नहीं पाती अब थोड़ा डाइम गुजर जाता है और रने तो को बहुत ही डिप्रेसिंग लगता है इस डॉक्टर को सब लोग लूजर समझते है कोई भी लड़की इसके पास नहीं जाती क्योंकि वो स्टिंग करता है यह मिडल एज है फिर भी अपनी मदर के साथ ही रहता है रने तो उस दिन के बाद मलीना के घर पर नजर रखने के लिए नहीं गया है मलीना अब इस लोयर से शादी करने वाली है रने तो कोई सुन कर बहुत ही बुरा लगता है और मलीना को लेटर लिखता है कि उसके साथ तुम कैसे पूरी जिन्दगी वीता सकती हो उसकी टीचर उसके पास आती है और यही सवाल वो अपनी टीचर से भी पोछ लेता है उसे लगता है कि वो मलीना ही है यह यहाँ बहुत मार खाता है रने तो वो प्रॉक्टर पर नजर रख रहा है डॉक्टर अपनी मदर को कहता है कि वो मलीना से शादी करने वाला है तो उसकी मदर उसे बहुत मारती है सबने अफ़वा बनाई है कि मलीना सब लोग के साथ सोती है इसी वज़े से उसकी मदर उसे बहुत मारती है अब मुवी में मुसुलीनी मर चुका है तो रेने तो नहीं पैंड मिल जाती है मलीना लॉयर से शादी नहीं करना जाती तो उसे हो मना कर देती है इसके बाद मलीना की financial situation बहुत ही खराब हो जाती है मलीना को उसके husband के भी pension अब मिलने रही तो उसके खाने पिने का भी बहुत बड़ा problem हो जाता है उसके बहुत बदनामी हो गई है तो अगर उसके पास specific होते है तब भी उसे कोई सबज्या वागिरा नहीं देता मलीना एक दूसरे आदमी से मिलती है और उससे ब्रेट लेती है इसके बदले में के भी इसके साथ intimate होना चाता है अब next year में हम देखते है कि इनके शहर के उपर से plane कुजरते है और बहुत बड़े bombs इन पर डाल देते है इसमें मलीना के फादर मर जाते है इस funeral पर सब लोग उसे कहते है कि उसका सहारा बन सकते है पर इन सब को सिर्फ इसके साथ intimate ही होना होता है रात में मलीना के पास खाना देने के लिए एक आदमी आता है ये फिर से उस पर जबक पड़ता है इस बार मलीना रेजिस नहीं करती अब next year में हमें दिखता है कि मलीना ने पुरा makeover कर लिया है मलीना पैसे कमा सके इसलिए prostitution में चली जाती है ये सब देखकर रनितों को बहुत ही बुरा लगता है ये depressed हो जाता है कुछ भी खाना पिना नहीं कर रहा होता सब को लगता है कि भूद ने इसे पचाड लिया है इस पर सब treatment होती है जाज में भी इसे लेकर जाया जाता है पर ये सब कुछ काम नहीं करता रनितों के फादर समझ आते है कि इसकी बिमारी अलग ही है इसे directly वो red light area में एक prostitute के पास लेकर आते है जब ये prostitute रनिता के साथ होती है तो इसे लगता है कि ये मलीना ही है वो मलीना को ही imagine करता है अब थोड़े दिन गुजर जाते है इटली war में जीत चुकी है और वहाँ जशन मनाया जा रहा है मलीना prostitution करने लग गई है तो गाउ की सब औरते अब उस पर बहुत ही चिड़ी हुई है अब सब wife decide करती है कि वो मलीना को सहर से बाहर निकाल देगी उसे बहुत मारते है मलीना भी वहाँ से निकल जाती है रने तो मलीना को जाते होई देखता है थोड़े दिनों बाद मलीना का husband गाउ में आ जाता है यह मरा नहीं था इसका heart टूट गया था और सब को लगा था कि यह मर चुका है यह गाउ में आता है पर इससे कोई बात नहीं कर रहाता जब अपने घर पर पहुचता है तो वह इमिगरंट सरे रहे होते है यह फिर आर्मी के आफिस में आ जाता है यहाँ उसे बताया जाता है कि मलीना प्रोस्ट्रूट बन चुकी है इससे बहुत ही दुख होता है यह नीचे आकर अपने कुछ फ्रेंड से बात करता है मलीना के बारे में पुछता है यह सब कहते है कि किसी रेड लाइट एरिया में होगी यह इसकी इंसल्ट करते है हजबन और उनकी फाइट हो जाती है पर हजबन ही गिर जाता है उसका हाट टूटा हुआ है तो ऊट नहीं सकता रेने तो भी उसका पीछा करते करते यह सब देख रहा होता है तो उसे वो सहारा देता है रात में हजबन अपने घर पर होता है तो रेने तो चूपके से जाकर उसे चिट्टी देख रहाता है आज़े वो भाग जाता है इस चिट्टी में लिखा होता है कि तुम्हें जो भी सब लोग कह रहे हैं ये सब कुछ गलत है सब बुरी चीज़े लोग मलीना के बारे में कहते हैं और मुझे पता है कि हमेशा तुम से ही प्यार करती थी उसने जो सब चीज़े की इस दिन मलीना सबजी लेने के लिए आती है यहां सब लोग बात कर रहे होते हैं फिर से वापसाना यह बहुत करेजियस था मलीना को कुछ लोग सिंपटाइज करने लग जाते हैं उसने इतना सब को जहला है तो उन्हें बुरा लगता है मलीना का हस्बन अब उसके साथ है उसे प्रोटेक्ट कर सकता है इसी वज़े से उसे फिर से अब सब लोग रिस्पेक देने लग जाते हैं मलीना घर वापस जा रहे होती है तब उसकी सबजीया नीचे गिर जाती है रने तो उसके पास जाता है और यह सब उठाने में उसे मदद करता है जाते जाते उसे कहता है कि अब तुम्हारी लाइफ के लिए गूड लग मरीना भी स्माइल देती है और रने तो वहाँ से चला जाता है रने तो कहता है कि अब मैं वहाँ से भाग गया मेरे इनोसंस से मेरे पुराने लाइफ से मैं भागता ही चला गया उसके बाद मैं बहुत सारी लड़कियों के साथ रहा हूँ हमेशा मुझसे पुछती थी क्या तुम मुझे याद रखोगे पर हमेशा सिर्फ मैंने मलीना को ही याद रखा है यही है मुवी एंड हो जाती है अगर हम इस मुवी में देखे तो मलीना का हस्बंड चला गया तो सोसाइटी सब उसके खिलाफ हो गई उसके बीचे रूमर्स बना लग गई वो एक औरत है तो सिर्फ उसे अबजेक्टिफाई करने लग गया मलीना उनकी sexual desires complete करने का सिर्फ एक जरिया था रने तो भी मलीना से attracted था और firstly उसे objectify कर रहा था पर वो जब मलीना को दिन रात देखने लग गया तो उसे पता चला कि मलीना के life में चल क्या रहा है वो क्या कर रही है उसके साथ क्या हो रहा है उसके हालत कैसे है और यह उसे कैसे shape कर रहे है यह सब वो देखने लग गया उसे society में घुसा आने लग गया किसी की भी life में क्या चल रहा है यह कभी हम जान नहीं सकते उसके बारे में rumor करना कितना गलत है यह मुँँ हमें हमें बताती है मलीना को सब लोग जो समझते थे बाद में मलीना वही बन गए उसके बाद भी सब लोग ने उसे मार मार कर गाव से बाहर निकाल दिया उने तो समझ गया था कि वो सच उच में अगर मलीना से प्यार करता है तो मलीना को उसे जाने देना चाहिए इसलिए मलीना का हस्बन वापस आया तो मलीना के बारे में सब कुछ सच उसने उसे बता दिया अज़के वीडियो हम यही कतम करते हैं अकर आप कोई वीडियो अच्छा लगा तो लिए इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इसी मूविज लेकर आता रहे तो तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर दीजे और बेल नुटिवेशन आइकन दबाने में मत भूले हम विरसे मिलेंगे और एक नए मूविज के साथ तब के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखे